ओम गन गन पताई नमा नमस्कार दोस्तों आज हम मुंबई पहुँच चुके हैं और यहां पर दिखाने वाले हैं कि इस बार गणेश महुचो किस तरीके से मनाया जा रहा है तो आज आपको बताएंगे कि मुंबई में किस तरीके से गणेश चुतूर्थी और गणेश मस्की में और मुंबई में गड़े चतुती की शुरुआत कहां से हुई थी और मुंबई में कौन-कौन सी जगए हैं यहां पर गड़े तम उसो बहुत जोरो सोरो से मनाया जा रहा है तो बस दोस्तों आप बने रही है हमारी इस वीडियो में लाज तक और जानिए सबी चीज जए हैं मुंबई चा-रागा के वे सबीसे अचाए और मंबई में लसा सब culture का जाता है और बाता देता हूं। तो अगर आप मुंबई आ रहे हैं यहां पर गले चतुर्थी उत्सों मनाने के लिए तो आपको कौन-कौन से जगए पर जाना चाहिए उससे पहले आप यहां पर देख सकते हैं मुंबई चला जा कि जो यहां पर गेट है उसको कि अच्छी तरीके से बनाया गया हुआ है आप यहां पर आपको आसानी से अबलेबल हो जाता है बीस उपह का एक पास मिलता है जो आप पास लेकर डिर्क्ली दर्शन के लिए जा सकते हो और अगर आप जन्रल लाइन से जाते हो तो जन्रल लाइन में बहुत ज्यादा बीन डहती है जिसकी वेसे आपको थोड़ा टा तो दोस्तों भी हम बात कर लेते हैं कि आपको कौन कौन से जिगह में घूमना चाइए अगर आप मुंबई आ रहे हैं गड़ेस मौत सो मनाने तो सबसे पहले हम बात करते हैं जहां पर हम जा रहे हैं मुंबई चाराजा क्योंकि रोब प्रेल के पास में मिल जाते हैं और उसक सकते हैं खेतवाडिचा गंडाजी को और उसके बाद आपको यहां पर जो बच्चे हुए दो चीजे हैं वह मैं आपको बताय देता हूं कि जो कि आपको जिस्वा गनेश मंदल की तरफ से गिंग सर्कल के पास में देखनों को मिलने वाला जो कि आप क्या बोलते सेंटर ला बनाई आती है बहुत अच्छी तरीकिसे सजा जाता है उसमें से सबसे फेमस तो लालबाग्चा राजा जो की सोनों से और हीदों से मड़ी होई मूर्ती बनाई जाती है अब देखें दोस्तों हम पहुंच चुके हैं मुंबई चारा जी के पास में और से पहले यहां पर ब है सिवा जी का इसां और मनांता पर देखेंग नाने कहुंच और जो या इन वान जाटे यह कहनों और यूटने दिन वानाता है इसी दिन भगवान गणेजी का जन्म हुआ था जो कि हम यहां पर बहुत ही जोरो सोरो से मनाते हैं और हमें लगता होगा कि यह हमारे लिए सिफिक तेवहर है लेकिन यह मुंबई वादस्यों के तो इसमें जान बस्ती है और इसलिए गणेज चुत्रुची को जोरो सोरो से यहां का बहुत ही परमुकते वहार है जो कि सेप्तमबर या फिर अगस्त के महने में मनाया जाता है यहां पर बहुत ही जाता भीर उमरती है जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहां पर बहुत जाता भीर है तो भी आपको सामने की तरफ ले चलते हैं और दिखाते हैं सिवा ज नियां पर क्यूंग बनाआ है इसके पीछे के कानी है जो कि मैं भी आपको बताता हूं, ऐसा माना जाता है कि मुँभें में गणे चतोती inadhya की उत्तव की उत्तती परति लाठा सासक सीवा जी से मानी जाती है, यह ऐसा इसलिए बोला जाता है कि यह वही वक्ती थे जिन्हों अपनी प्रजाक में रास्तवादी भावनाई जगाने के लिए संस्क्रितिक सद्भाव को बढ़ावा देने के लिए इस उत्सव की शुरुआत करी थी और 1882 के बाद से इस उत्सव को नई हवा मिली तब बाल गंगा धर तिलक ने इसे शुतंसता संगराम के संदेश को फैला दिया गया और दोस्तों अपडेर ना करते हुए आपको लेकर चलते हैं सिवाजी के दरवार में और दिखाते हैं यहां पर सिवाजी की मूर्ती किस तरीके से बनाए गई हुई है और मिलवाते हैं आपको सिवाजी से और उनसे पहले आप उनके पहरेदारों से मिल प्रवादिया कर दो कि कि अजीन आएखान को अजा फैसे हाओ आए जोटाए भी इसानी आए नाए जाए न को से हमगा निया राट भाल फींवे अर्टाइश कर दो एगए आए जाए पाल पाल फीडिया कर दो एघ्जुब सिटा भाल इला ने बीदार फीडि़ा आए वाणिए नारद मुदी अब शीवाजी से हमने मिल दो भी चलते हैं मुंबई चाराजा जी के दर्समें के लिए विए आप देखेंगे यहां पर फुली भीड मिलेगी और सामने की तरह आप देख सकते हैं गने जी की मूर्ति बनाएंगी हुई जो कि मोमबईी चाह राजा टो मीचाह राजा के नाम से यहाद गण Σी को बोला गया गया हूआ है तो ऐसा माना जाता है कि आप धोंधी की किर्पा है मुर्फक मुम घो कुछ नहीं पर धो है तरहीं तो एक हुआ है बतु के मुर्ति कि व convention कर यह यहां पर दो दाग्पादी का जड़ा मार्चा जाओ को नादीयर। भल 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 भाविकुर वाले की जाओ के जाओ आजाओ ठेट के समचा आजाओका जाओ ते शंक लागे, कुम भाइशा राजाओके फतने ए चाल, पया जलोगि औरफिदिधת औरफा में आना रोजिए झां वो चाल कर दो अ कर दे कर दो घर कर दंद हो इुँित प्राशन यहाव कि यहाव को the book बांच कर फसे हिरा हुआ कर दो दो है कि यह पार दो जैसे ही आप मुंबई चाराजा के दर्संगर के बाहर की तरफ निकलेंगे यहां पर आपको बहुत सारी स्वाप्स मिलेंगे ख़आनों की खेलों की और खाने पेने की बहुत सारी स्वाप्स मिलेंगे तो आप एसे जुए आपको प्लते हैं ईुह आप को Extremadura वीडियोस बनाई है मुंबई दरसन के उपटर तो आप एंपर बटन में मोम डशन की वीडियोस सबसे पहले मिले जो कि अभी हम जाने वारे हैं लालचा लाजा के पास और जो बचे हुए तीन राजा हैं जो जहां पर गंडेजी की स्थापने करीगे यह वहाँ पर भी जाएंगे तो वहाँ पर चलते हैं और आपको दिखाते हैं तो हमारी इस चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू से जरूर दबा दें जिससे की आप सभी जगे की वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाएं थैंकि फॉर वाचिंग इस वीडियो इंच्वाइदा वीडियो आइक नाओ